हलो दोस्तों स्वागत आपका आज सुने की नोलिज में दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वा रहा हूं कि कैसे आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको किस की वर्ड्स पर कितने पैंसे या डोलर मिलने वाले हैं आप यहां पर देख सकते हैं कि इस वीडियो पर व्यूज है, 1600 व्यूज है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, 1.6 के व्यूज है, वास्टाइम मुझे इस वीडियो से मिले हैं, 54,600 मिनट मुझे इस वीडियो से मिले हैं, और सब्सक्राइबर देख सकते हैं, आप 12 पलस इस वीडियो से 12 लोगों ने मेरी चैनल को सब्सक्राइ आप यहां पर देख सकते हैं 2.20 dollar यानि 2.20 dollar तो 20 dollar मुझे 1600 फिर मिल गया है यदि आप लगाते हैं तो 800 फिर मुझे 1 dollar मिल जा था और किस keyword पर आपको जादा डॉलर मिल सकते हैं और किस keyword पर कितने जादा सर्चेज होती हैं यानि सरल भासमक हैं तो किस कीवर्ड को लोग जादा सर्च करते हैं और किस कीवर्ड पर जादा डॉलर मिलते हैं यह हम कैसे चेक कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आपको बिल्कुल आसान भासा में बताने वाला हूं कि आप कैसे देख सकते हैं कि किस कीवर्ड पर कितने डॉलर और कितने सर्च होती हैं लेकिन दोस्तों वीडियो सुर्ख करने से पहले यह दिया आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को भी दबा दीजिए क्योंकि मैप के लिए हो जाना इसी तरह की लाता रहता हूं तो दोस्तों सबसे पहले आपको कीवर्ट से निकालने होंगे जो भी आपकी वीडियो का जो है टाइटल है यहां पर मैं टाइटल में आपने दिखा देता हूं मेरी वीडियो का जो टाइटल है यहां पर आप देख सकते हैं हाव टू रिमूव याहू सर् याहू में होती हैं तो उनको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं अब मुझे इस वीडियो के लिए जो कीवर्ट्स चाहिए होंगे मैं उनकी रिशर्च करूंगा के वर्ट कैसे करते हैं कैसे आप टैक्स फाइंड करते हैं यदि आपने यह वीडियो नहीं देखे तो उपर आई बट करने हैं तो क्यों सबसे पहले मैं यूटूब में जाओंगा और जो मेरा टैटल है वीडियो का वह मैं यहाँ पर सिंप्ली पेस्टैट कर जो मेरा टाइटल है उससे रिलेटेड अब दूसरी बात आपको Google पर जाना है Simply Rapid Tags आपको सर्च करना है यहां पर आप देख सकते हैं और Tag Generator Tool है यह आपको इस पर ओपन करना है इस टूल को Rapid Tags को जब आप Rapid Tags को ओपन करेंगे तो इसमें आपको जो है टाइटल वीडियो का सर्च करने को option मिलेगा यहां पर आपको आपनी वीडियो का जो है टाइटल को Simply past कर देना है मैं यहां पर आपनी वीडियो का जो title उसको past कर देता हूं और enter कर देता हूं अब मेरे टाइटल सा रिलेकर जीतने भी searches होती है जीतने भी tag्स है वो सारे मुझे यहां पर देखने को मिल जाते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं, how to remove Yahoo from Chrome, यह जितने भी searches हैं, यह मेरे टाइटल से related होते हैं, यह सबसे आशान तरीका है, बहुत easy तरीका है, अपने टाइटल, YouTube वीडियो के टाइटल से के लिए, जो है अपनी YouTube वीडियो के keywords को find करने का, अब simply मैं इन सारे keywords को copy कर देता हूँ, simply आपको copy पर tap करना, यहां पर text, copy to keyboard, सारे के सारे text जो है, copy हो चुके हैं, अब मैं AdWords account में login होता हूँ, इसके लिए जो है दोस्तों, आपके पास AdWords account का होना जरूरी है, यदि आपके पास AdWords account है, तो आप उसको open कर लिजे, मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है, देखते हैं कि किस keyword पर कितने dollar मिलेंगे और कितने searches होती है, मेरा AdWords account यहां पर open हो रहा है, AdWords account open होने के बाद हमको Google Keyword Planner tool पर जाना है, जो कि बिलकुल free है, यदि आपके पास Google AdWords account है, ठीक है, Google AdWords account कैसे बनाते हैं, इस प यहां पर जो है, Google AdWords account open होते ही, हमको जो है, लोगिन होना है, Google Keyword Planner tool पर, और वहां पर जो है, जो हमने text या keywords को copy किया है, उनको simply वहां पर paste कर देना है, और वहां पर हम देख पाएंगे कि किस keyword को लोग कितना ज्यादा searches करते हैं, और किस keyword पर हमें कितना dollar तक मिल जाएगा तो दोस्तों यहां पर जो है, हमारा Google AdWords account open हो चुका है, सबसे उपर यहां पर आपको search reports and tools setting का option मिल जाते हैं, तीन option आपके पास है, पहला search, second reports and third tools and setting, उसके पाद आपको tools and setting का जो option थर्ड वाला, आपको simply उस पर click करना है, तो यहां पर यह थोड़ा processing ले रहा है, Google AdWords account load होने में थोड़ा time लेता है, तो जब यहां open हो जाएगा, तो हमको tools and settings पर जो है, click करना है, and tools and setting का जो option है, उसको click करने के बाद आपके पास एक और नया interface आपको देखने को मिल जाएगा, जब आप tools and settings पर click करते हो, तो दोस्तों, जैसी आप tools and settings का option पर click करते हैं, तो आपके पास इस तरह का interface आपको देखने को मिल जाता है, सबसे वाला पहला dashboard है, planning का, इस पर आपको second option मिल रहा है, keyword planner, आपको simply keyword planner पर click करना है, और आप keyword planner tools है, जो है, check कर सकते हैं, कि किस keywords पर कितना ज्यादा searches होती है, यह खुद Google का product है, तो यह काफी ज्यादा secure है, और काफी ज्यादा correct data आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर Google keyword planner से आप check कर सकते हैं, कि किस keyword को लोग ज्यादा searches करते हैं, और किस keyword पर जो है, कितने dollar, कितनी income आप बना सकते हैं, तो दोस्तों, जैसी आप Google keyword planner को open क करते हैं, तो यहाँ पर discover new keywords का option आपको मिल जाता है, यहाँ पर आप type कीजिए, discover new keywords पर, और उसके बाद simply जो हमने keywords को copy किया था, यहाँ पर simply हम जो है, उन keywords को पेस्ट कर देता है, जैसे हम यहाँ पर उन keywords को test करते हैं, get results पर हम को click कर देना है, get results पर जैसी हम click कर देता हमार से keyword की, और किस keyword पर हम को कितना data हम को, कितना dollar मिलने वाला है, ठीक है, तो यहाँ पर हम को refund keywords यह beta version है, Google keywords का भी, तो हम को इसको close कर देना चाहिए, तो हम इसको हाटा देते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो Chrome keyword है, Chrome keyword इसको searches किया जाता है, हर महीने 10 लाग से लेके 1 करोड बार, जी हाँ दोस्तों, Chrome जो keyword है, उसको search किया जाता है, हर महीने 10 लाग से लेके 1 करोड बार तक, Competition, Chrome keyword का low है, आप इस keyword पर 102 रुपे 45 पैंसे से लेकर 2430 रुपे 92 पैंसे तक कमा सकते हैं, दूसरा keyword है Google Chrome, जो सर्च किया जाता है, हर महीने 1 लाग से लेके 10 लाग बार तक competition low है, पैंसे आप कमा सकते हैं, 46 रुपे 54 पैंसे से लेके 2613 रुपे 73 पैंसे तक, जो तीसरा keyword है how to, इसको सर्च किया जाता है हर महीने 1 लाग से लेके 10 लाग लोगों तक, और competition low है, पैंसे कमा सकते हैं हाँ, एक रुपे 53 पैंसे से लेके 170 रुपे 91 पैंसे तक, और यहाँ पर जो keywords है how to remove yahoo from chrome, इसको सर्च किया जाता है 10 से लेके 100 लाग हर महीने competition low है, इसकी जो low bid और high bid वह यहाँ पर available नहीं दिखाए गई हैं, हम नीचे चलते हैं और related keywords को चेक करते हैं, कि हमारे पास इन से related और क्या keywords हैं और उन पर क्या bid चल रही हैं, यहाँ पर इन से related keywords है, Google Chrome download सर्च किया जाता है 1 लाग से लेके 10 लाग पार तक competition low है, कोई पैंसे आप कमा सकते हैं 271 रुपे 25 पैंसे से लेके 3192 रुपे 09 पैंसे तक, अगला keyword से Google Chrome free download, इससे related keyword है, सर्च किया जाता है, 10 लाग बार तक competition low है, पैंसे आप कमा सकते हैं, 181 रुपे 68 पैंसे तक, 181 रुपे 68 पैंसे से 3417 रुपे 99 पैंसे तक, एक और keyword यहाँ पर हमारे पास हैं, जिस पर आप high bid देख सकते हो, Google Chrome app, सर्च किया जाता है, हर माईने 10 रुपे 1 लाग बार तक competition low है, और यहाँ पर low bid है 48 रुपे 07 पैंसे से लेके high bid है 57225 रुपे, 57225 रुपे high bid है, इस keyword को यदि आप अपने YouTube वीडियो में लगाते हैं तो आप सोच सकते हैं, कि आपके YouTube earning कहां जाने वाली हैं, आप यहाँ पर 1000 व्यूज पर एक डॉलर आजसानी से कमा सकते हैं, यदि आप इस से related वीडियो बनाते हैं, और किसी भी तरीके से Google Chrome app को title, description या text में लगाते हो, तो आप कमा सकते हो 48 रुपे 07 पैसे से लेके 57225 रुपे तक, ठीक है, Chrome app उसका भी same है लेकि इसकी low bid बहुत कम है, इसकी low bid है 48 रुपे और इसकी low bid है 1 रुपे 08 पैसे यानि 2 रुपे तक लगबग, और इनकी जो high bid है, same है 79225 रुपे और 79225 रुपे, high bid इन दोनों की same है, लेकि low bid में इनकी जो है, काफी difference है 48 रुपे और 2 रुपे, ठीक है, हमारे पास और भी related keywords है, इनसे Google Chrome latest version सर्च किया जाता है, 10,000 से लेकि एक लाग बार तक, और यहां पर आप low bid देख से तो 2 रुपे 39 पैसे से hybrid है, 3077 रुपे 94 पैसे, वहीं हमारे पास एक और keyword है, Google Web किया, Google Web, तो इससे सर्च किया जाता है, 10,000 से लेकि एक लाग बार तक, competition low है, low bid है, 16 रुपे 02 पैसे से लेकि 35410 रुपे तक आप कमा सकते हैं, एक और keyword है, install chrome, ठीक है, इस पर यदि आप अपनी वीडियो बनाते हैं, कि आप Google Chrome को कैसे install कर सकते हो, तो इन इस्टल कर सकते हो, तो इन इस्टल कर सकते हो, और यहां पर जो related keywords हैं हमारे पास, यहां पर और भी keywords हम देख सकते हैं, high bid इनकी 3,225 रुपे 3,000 और एक keyword है, Google Chrome offline installer, इसका आप low bid देख सकते हैं दोस्तों, 588 रुपे, बहुती ज्यादा, बहुती ज्यादा, जो हम कह सकते हैं, इसकी low bid है, इसके searches हर मेहने, 1000 से लेके 10,000 लोग इसको सर्च करते हैं, Google Chrome offline installer को, तो आप सोच नहीं सकते हैं, यह आप इस title पर अपनी videos को बनाते हैं, कि how to Google Chrome offline installer, आप Google Chrome को offline में कैसे install कर सकते हैं, जबकि आपकी पार net भी नहीं हो, तो आप 1455 रुपे 80 पैसे high bid है, और low bid है 588 रुपे 27 पैसे हैं दोस्तों, तो यदि आप इस topic पर videos बनाते हैं, तो आपको 100% में sure हो को कह सकता हूं कि 800 views, 800-900 views पर आपको एक डोलर पक्का मिलने वाला है 100%, ठीक हैं, यहाँ पर, यदि आप Google Keyword Planner tool पर मेरी आप उपर link दे दूँगा, मैं I button पर, यदि आप उस videos को देखते हैं, तो मुझे 1200 views पर ही, एक डोलर मिल गया था, मैंने Google Keyword Planner से related एक videos बनाई थी, मातर 1200 views पर मुझे कुछ एक डोलर से लेके 33 डोलर, 1.33 डोलर हो गये थे, और 1500 views पर मुझे 2 डोलर प्लस हो गये थे, उस video पर मुझे लगबग, यदि आप लगा सकते हो, 1500 views पर मुझे 2 डोलर बने हैं, तो उस video पर मुझे 7800 views पर एक डोलर मिल गया था, आसानी से, तो इस तरीके से आप find कर सकते हैं, दोस्तों कि आपको किस keyword पर वीडियो बनानी चाहिए, जिससे कि आपकी YouTube earning बढ़े, और यहां पर आपको काफी अच्छा और correct data आपको मिलता है, क्योंकि Google Keyword Planner, Google Ads, यह Google का यह product है, तो यहां पर सारी keywords आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, किस keyword को लोग जादा सर्च करते हैं, और किस keyword पर आपको जाता से जादा पैसे मिल सकते हैं, इस तरके से आप keyword फैंड करके, यह आप यूज करते हैं, इन keywords को अपने YouTube वीडियो के description tags में किसी भी तरीके से, तो आप का channel बहुती जल्दी गरो होने का 100% chance है, और आपकी YouTube earning तो बढ़ेगी ही, आपको 500 views पर 2$ आसानी से मिल जाएंगे, यदि आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं, तो उपर आई बटन पर आप देख सकते हैं, कि किस तरके से मैंने 1400-1500 views पर आसानी से 2.5$ कमा लियत हैं, तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आई है, तो वीडियो जो है, काफी लंबी हो चुकिए, वीडियो को लाइक करके channel को भी subscribe कर जाना, क्योंकि मैं आप खिलर हो जाने से तरे की interesting videos लाता रहता हूँ.